Hello everyone, I welcome you all to Studyniti. तो आज हम कुछ Extreme High Level की DI करते हैं। ये डेटा इंटरप्रिटेशन जैसे कि आप देख सकते हैं रहने वाली है Simple Interest, Compound Interest की और Partnership की। ये ऐसा एक डेडली Combination है जो आज तक आपने कहीं भी नहीं देखा होगा। तो आइए हम लोग इस DI को अच्छे से सॉल्व करते हैं, अच्छे से समझते हैं और जितना टाइम लगे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कर देना। और हाँ, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना।
अब हम आते हैं क्वेश्चन पर। ये क्वेश्चन आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही मिलेगा। आप वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को बनाना शुरू कर सकते हैं और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपको इस क्वेश्चन को बनाने में कितना टाइम लगा। तो अब हम बात करेंगे कि इसने क्वेश्चन में बोला क्या है। इसने बोला है कि चार फ्रेंड्स हैं, प्रकाश, प्रणव, प्रवीण एंड प्रमिला। उन्होंने कुछ अमाउंट्स डिपॉजिट करी हैं चार डिफरेंट डिफरेंट बैंक्स में for different periods and different rates, rate of interest, जो कि हमें इस टेबल में बताया गया है। उन्होंने प्लान किया कि वो दो डिफरेंट बिजनेसेस में, अ, जो है इन्वेस्टमेंट करेंगे और वो लोग एक Partnership में, अ, इन्वेस्टमेंट करेंगे अपनी, और जो वो अमाउंट इन्वेस्ट करेंगे वो वो अमाउंट होगी जो उन्होंने बैंक से अर्न करी होगी। उन्होंने जो प्रॉफिट्स हैं इस बिजनेसेस से कुछ अर्न करे हैं और जो टोटल प्रॉफिट है रियल एस्टेट बिजनेस से वो है 5691 रुपीज़ और टेक्सटाइल बिजनेस से जो है वो है 9944 रुपीज़। अब हमें इसने नोट में बोला है कि जो हमें आंसर्स मिलेंगे, जो आगे वाले, आगे आने वाले क्वेश्चंस हैं, उन आंसर्स को हम अपने इस टेबल में एज अ इनपुट यूज कर सकते हैं। जो भी वैल्यूज आएँगी उसको इसमें प्लॉट करके यूज कर सकते हैं। अब हम देखते हैं कि इसने लाइन ग्राफ में एक्चुअली में बोला क्या है। इसने बोला है कि money invested in real estate as compare to textile. उसने रियल एस्टेट में जो मनी हमने इन्वेस्ट की है उसका कंपैरिजन किया है टेक्सटाइल इंडस्ट्री से या फिर टेक्सटाइल बिजनेस से। ठीक है, जब भी परसेंटेज आ जाता है तो आपके दिमाग में एक ही फिगर क्लिक करती है, which is 100%, am I right? तो आपको ये देखना है कि आप रियल एस्टेट की जो वैल्यूज हैं ये वाली, इसको टेक्सटाइल से जब कंपेयर करोगे तो आप टेक्सटाइल को 100 लेके कंपेयर करोगे इससे। ठीक है, यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ रियल एस्टेट और यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ टेक्सटाइल। डन। पहले हम बात करेंगे प्रकाश की। मैंने बोला कि आपने टेक्सटाइल को 100 लेना है। प्रकाश ने 50% इन्वेस्टमेंट करी है। अगर उसने 50% इन्वेस्टमेंट करी है तो इनका रेशो कितना आ गया, वन रेशो टू। समझ में आ गई इतनी बात? अब मैं बात करती हूँ प्रणव की। प्रणव के बारे में उसने बोला है कि उसने 133.33% अ, इन्वेस्ट किया है किसका, रियल एस्टेट का। आपको भी पता है 33.33% को कैसे लिखते हो, वन बाई थ्री। और अगर इसने 133 बोला तो आप उसको कैसे लिखोगे, four by three. I hope आपको फ्रैक्शंस आती होंगी। तो four by three ratio one, that means इसका जो रेशो आया कितना आया, फोर रेशो थ्री। अब हम बात करते हैं प्रवीण की।
प्रवीण के बारे में उसने क्या बोला है कि उसने हंड्रेड परसेंट ही इन्वेस्ट किया है। हंड्रेड परसेंट हमारा रियल एस्टेट में है, हंड्रेड परसेंट टेक्सटाइल में है, तो वन रेशो वन हमारा जो है इसका रेशो आ गया। मैं रेशोज इसलिए निकाल रही हूँ क्योंकि जब भी हमें आगे वाले क्वेश्चंस में अमाउंट दी होगी ना इन्वेस्टमेंट की, तो हम इन रेशोज को यूज करके अमाउंट इजीली बाइफर्केट कर सकते हैं। परसेंटेज लेंगे तो थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। अब मैं बात करती हूँ प्रमिला की। प्रमिला का उसने बोला है 114.28। आपको भी पता है कि 14.28 को हम कैसे लिखते हैं, वन बाई सेवन। तो 114 हो गया मतलब eight by seven ratio one, तो इसकी इन्वेस्टमेंट कितनी आ गई, eight ratio seven, sorry for this, eight ratio seven इसकी इन्वेस्टमेंट आ गई है। तो अब हम देखते हैं कि इसने नेक्स्ट वाली फिगर में क्या बोला है। हमें इसने पाई चार्ट दिया है और ध्यान देने वाली बात यह है कि जो ये वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट इसके इक्वल है पूरे सर्कल के, मतलब इसकी जितनी डिग्रीज होंगी ना उतनी ही इसकी डिग्री होगी। वैसे तो हम बोलते हैं कि 360 डिग्री के आ, का होता है पूरा सर्कल, है ना, लेकिन जितनी इसकी डिग्रीज है ना उतने डिग्री का ये सर्कल है, क्योंकि इसने इस वाले पार्ट को इस सर्कल से इंडिकेट किया, तो हमें समझ में इतनी बात आ जानी चाहिए। अब प्रकाश की डिग्री कितनी है, 80, प्रणव की 60, प्रवीण ने इन्वेस्ट किया 10 महीने के लिए, प्रमिला ने 12 महीने के लिए। अब आपको पता है कि पूरा ये वाला सर्कल 360 डिग्रीज का होता है। 360 में से हमने इन दोनों की डिग्रीज अगर हम निकाल दें, मतलब 140 डिग्री निकाल दें, तो इस वाले पोर्शन की वैल्यू 220 डिग्रीज आ जाएगी। जो ये लेफ्ट ओवर है, या मैं कहूँ स्काई ब्लू कलर का जो पोर्शन बच रहा है उसकी जो डिग्री है वो 220 डिग्री आ गई। तो मतलब ये वाला जो पूरा सर्कल है ये 220 डिग्री के बराबर है, ठीक है। अगर 220 डिग्री में 22 महीने की वैल्यू दी हुई है तो हम 60 डिग्री की वैल्यू निकाल सकते हैं। कैसे? 22 डिवाइडेड बाय 220 इंटू सिक्सटी। अब ये मैंने क्यों लिखा, एक डिग्री की वैल्यू कैसे निकालते हैं, 22 बाय 220, 60 की निकालनी है तो 60 से मल्टीप्लाई कर दिया, और अगर 80 डिग्री की निकालनी है तो हम 80 से मल्टीप्लाई कर देंगे। इसकी वैल्यू कितनी आ जाती है, 6, और इसकी वैल्यू 8। मतलब प्रकाश ने इन्वेस्ट किया 8 महीने के लिए और जो प्रणव है उसने इन्वेस्ट किया 6 महीने के लिए। तो ये जो हमने वैल्यूज निकाल ली थी अपनी फिगर्स को यूज करके निकाल ली। अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस पे। इसने बोला है कि जो प्रकाश है वो प्रवीण से 3220 रुपीज कम इंटरेस्ट अर्न करता है। हमें बताना है कि कितनी अमाउंट किसने इन्वेस्ट करी है प्रकाश ने बैंक के अंदर। अगर इन दोनों के इंटरेस्ट का रेशो जो है वो फाइव रेशो फोर है होल नंबर्स में। होल नंबर्स क्या होते हैं, मतलब पूरे नंबर्स। That means हमारा जो रेशो है, अ, हमारा जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो डेसिमल्स में नहीं आ सकता।
और उस, उसने उसके आगे बोला है कि टोटल अमाउंट जो प्रवीण ने प्रवीण को मिली है बैंक से, वो कितनी है? 42,500 और 44,000 के बीच बीच में। हमें इन इन्वेस्टेड अमाउंट बतानी है प्रकाश की। अगर इन्वेस्टेड अमाउंट की बात करें तो आपको पता है इसको हम प्रिंसिपल बोलते हैं, प्रिंसिपल बोलते हैं इसको हम। तो हमें यहाँ पे प्रकाश का प्रिंसिपल निकालना है, ठीक है। प्रवीण के बारे में अगर मैं देखूं तो इस टेबल में प्रवीण की अमाउंट डिपॉजिटेड, मतलब प्रवीण के बारे में उसका प्रिंसिपल बताया गया है इस टेबल में। जब उसने बोला कि उसकी जो अमाउंट उसको मिल रही है बैंक से वो इसके बीच बीच में है, तो आपको ये पता होगा कि जो हम अमाउंट बोलते हैं वो किसके इक्वल होती है, प्रिंसिपल प्लस जो उसको इंटरेस्ट बैंक से मिला होता है। मतलब अगर प्रवीण है, उसकी जो प्रिंसिपल है और जो उसको इंटरेस्ट मिला है बैंक से, उन दोनों का जो टोटल है वो इस रेंज के बीच में लाए करेगा। समझ में आ गई इतनी बात? अगर इस रेंज के बीच में लाए करेगा तो हमें ये पता होना चाहिए कि उसने इन्वेस्टमेंट करी थी थर्टी फोर थाउजेंड की, ठीक है, तो उसका इंटरेस्ट किस रेंज के बीच में लाई करना चाहिए, फोर्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड और फोर्टी फोर थाउजेंड। अगर इसको देखें तो उसका इंटरेस्ट लाई करना चाहिए eighty five hundred to ten thousand के बीच बीच में। अमाउंट में से जब प्रिंसिपल को माइनस करेंगे तो हमारे पास इंटरेस्ट आ जाएगा। कैसे? अमाउंट में से आप प्रिंसिपल माइनस कर दो, आपके पास इंटरेस्ट आ जाएगा। अब अगर मैं प्रवीण का इंटरेस्ट निकालना चाहूं तो हमारे पास इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है? क्योंकि उसने बोला कि Simple Interest लग रहा है, तो Simple Interest का formula P into R into T upon hundred. Principal हमें पता है थर्टी फोर थाउजेंड है, रेट हमें नहीं पता है और पीरियड हमें पता है थ्री पॉइंट फाइव ईयर्स है और रेंज हमें पता है कि eighty five hundred to ten thousand के बीच बीच में है। इसको अगर मैं सिंप्लीफाई कर दूं तो हमारे पास इंटरेस्ट जो आएगा इसके बराबर आएगा। समझ में आ गई इतनी बात? Thirty four into thirty five कितना होता है? थर्टी फोर का square plus thirty four, thirty four का स्क्वायर कितना होता है? One one five six, one one five six plus thirty four. आपको समझ में आ रही होगी मैं कैलकुलेशन कैसे कर रही हूँ इसकी। तो इंटरेस्ट इसका इतना आना चाहिए। इतनी बात समझ में आ गई आपको? अगर मैं लेकर देखूं इसका इंटरेस्ट, उसने यहाँ पे बोला था कि जो प्रकाश है और प्रवीण है उनका इंटरेस्ट फाइव रेशो फोर है और होल नंबर्स में है।
दैट मीन्स इंटरेस्ट डेसिमल में तो नहीं आ सकता, मतलब हमें इनके मल्टीपल्स देखने हैं इंटरेस्ट के लिए। अगर मैं फोर का मल्टीपल देखूँगी, फाइव का मल्टीपल यहाँ पे देखूँगी, तभी तो उनका जब हम कट करेंगे, रेशियो निकालेंगे तो फाइव रेशियो फोर आ पाएगा। सबसे पहले हम इंटरेस्ट को फोर लेकर देखते हैं। रेट ऑफ इंटरेस्ट को हमने फोर लिया तो यहाँ पे हमारे पास कितना आ गया, फोर सेवन सिक्स जीरो। लेकिन हमारा जो इंटरेस्ट है वो किसके बीच में लाई करना चाहिए, eighty five hundred to ten thousand के बीच में, तो फोर इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं आ सकता। अब मैं रेट ऑफ इंटरेस्ट इसका लेके देखती हूँ एट, हमारे पास कितना आ गया इसका नाइन फाइव टू जीरो। अगर एट लिया, ऐसे भी तो लिख सकते हैं इस, इसके रेशियो को, मतलब इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, बढ़ाते जा सकते हैं हम इसको जब तक हमारा इंटरेस्ट रेट हमारे पास नहीं आ सकता, ठीक है। तो हमने इसको बढ़ाया तो हमारे पास इंटरेस्ट रेट अगर हम लोग एट परसेंट लगाएँ तो नाइन फाइव टू जीरो आता है। तो आप देख सकते हैं कि ये इस इस रेंज के बीच में लाई कर रहा है। लेकिन अगर मैं twelve percent rate of interest लगा के इसका देखूँगी तो हमारा टेन थाउजेंड से एक्सीड कर जाएगा। मतलब जो प्रवीण है उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट आया आठ परसेंट, ठीक है। तो प्रकाश का कितना आ जाएगा, दस परसेंट आ जाएगा। फाइव रेशो फोर में था, इसका एट परसेंट आया तो इसका टेन परसेंट आ जाएगा। रेट हमें पता है, पीरियड हमें पता है, और उसने ये भी बोला था कि प्रकाश का जो इंटरेस्ट है प्रवीण से थ्री टू टू जीरो कम है। प्रवीण का इंटरेस्ट आया नाइन फाइव टू जीरो, प्रकाश का इससे थ्री टू टू जीरो कम है, तो प्रकाश का इंटरेस्ट कितना आ गया, सिक्सटी थ्री हंड्रेड। हमें Simple Interest भी, हमें इंटरेस्ट भी पता चल गया, हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट भी पता चल गया और हमें पीरियड भी पता चल गया। और उसने बोला है कि ये Compound Interest जो है इसकी अमाउंट पे, इसके जो प्रिंसिपल है उस पर Compound Interest लगा है, और दो साल का जब Compound Interest लगा है तो उसका जो इंटरेस्ट आता है वो सिक्सटी थ्री हंड्रेड आता है, ठीक है। हमें पता है कि जब भी हम Compound Interest का फॉर्मूला लगाते हैं, Compound Interest कैलकुलेट करते हैं, तो हम कैसे करते हैं, आपको भी पता होगा। अगर दस परसेंट आ जाता है दो साल के लिए तो आप उसको कैसे लिखते हो, इक्कीस बाय सौ, इक्कीस बाय सौ लिखते हो। जो रेगुलर प्रैक्टिस में है उनको तो अभी तक ये वाले इंटरेस्ट रेट्स भी याद हो गए होंगे कि हम लोग टेन परसेंट को लिखते हैं इक्कीस बाय सौ, ट्वेंटी परसेंट को लिखते हैं फोर्टी फोर बाय हंड्रेड जब दो साल की बात की गई हो। अब आप सोचोगे कि इक्कीस बाय सौ आता कैसे है, इक्कीस बाय सौ कैसे आता है वो मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ। उससे पहले मैं यहाँ पे थोड़ा सा इरेज कर देती हूँ।
Compound interest का क्या फॉर्मूला होता है? जब भी हमें Compound Interest निकालना होता है तो Compound Interest का हमेशा ये फॉर्मूला लगता है, principal rate plus one plus rate by hundred N minus one. ये Compound Interest का फॉर्मूला होता है, जो बेसिक, जो बिल्कुल बेसिक फॉर्मूला होता है। तो अगर मैं रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करूं तो यहाँ पे आप देखो टेन परसेंट है, ये इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, ये प्रिंसिपल। यहां से अगर आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये क्या आ जाएगा, इलेवन बाई टेन का whole square minus one, eleven का स्क्वायर वन ट्वेंटी वन, टेन का स्क्वायर हंड्रेड, तो one twenty one minus hundred upon hundred आ गया, twenty one upon hundred principal के साथ। ये Compound Interest का फॉर्मूला हो गया। तो हमें यहाँ पे पता है कि हमारे पास दो साल का पीरियड है, टेन परसेंट इंटरेस्ट है और हमें Compound Interest निकालना है। Principal into twenty one by hundred, समझ में आ गई। और अभी हमने यहाँ पे इसका रेट निकाला था, Compound Interest निकाला था सिक्सटी थ्री हंड्रेड, तो ये कितना आ गया, प्रिंसिपल हमारे पास आ चुका है थर्टी थाउजेंड। That means उसने थर्टी थाउजेंड इन्वेस्ट किया था। तो हमारे पास यहाँ से ये दो फिगर्स आ चुकी हैं और हम इन फिगर्स को आने वाले क्वेश्चन में यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम अपना आंसर टिक कर देते हैं थर्टी थाउजेंड। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में उसने बोला है कि जो प्रणव है और जो प्रमिला है वो इतना इतना इंटरेस्ट रेट जो है अर्न करते हैं, ज्यादा और कम किससे, प्रवीण से। प्रवीण का जो इंटरेस्ट है उससे फोर फोर एट जीरो ज्यादा प्रणव अर्न करता है और वन थ्री नाइन जीरो कम प्रमिला अर्न करती है। तो हमें ये बताना है कि उसने जो अमाउंट डिपॉजिट करी थी, प्रणव ने और प्रमिला ने जो अमाउंट डिपॉजिट करी थी यहाँ पे, वो बतानी है, उन, उन दोनों का सम बताना है। अगर प्रणव ने अपनी जो अमाउंट है उसको, जो हमारा प्रिंसिपल है उसको चार साल के लिए इन्वेस्ट किया। तो सबसे पहले मैं शुरू करूंगी प्रवीण से। प्रवीण का जो इंटरेस्ट है हम लास्ट क्वेश्चन में निकाल चुके हैं, जैसे कि आपने देखा होगा यहाँ पे नाइन फाइव टू जीरो हमने प्रवीण का जो है इंटरेस्ट निकाल लिया था। तो प्रवीण का इंटरेस्ट हम यहाँ पे लिख सकते हैं नाइन फाइव टू जीरो। जो प्रणव है उसने कितना ज्यादा अर्न किया, फोर फोर एट जीरो, मतलब उसने कितना अर्न कर लिया यहाँ पे, चौदह हजार। और अगर मैं प्रमिला की बात करूं तो उसने कितना कम अर्न किया? One three nine zero. That means उसने कितना इंटरेस्ट अर्न कर लिया? एट वन थ्री जीरो कर लिया। हमने इंटरेस्ट रेट इसके निकाल लिए। अब आपको ये देखना है कि आपको टेबल में इन दोनों के बारे में इंफॉर्मेशन क्या-क्या दी हुई है। प्रणव के बारे में अगर मैं बात करूं तो प्रणव के बारे में हमें यहाँ पे अमाउंट निकालनी है और प्रमिला की भी अमाउंट निकालनी है। यहाँ पे इन दोनों के रेट ऑफ इंटरेस्ट भी दिए हुए हैं और इन दोनों का पीरियड भी दिया हुआ है और टाइप ऑफ इंटरेस्ट बताया है कि Simple Interest है या Compound Interest है। स्टार्ट मैं करूंगी सबसे पहले प्रणव से, ठीक है। हमें इसका इंटरेस्ट पता है और क्योंकि Simple Interest पे कैलकुलेशन हो रही है, simple interest equals to principal into rate, 12.5% को आप कैसे लिखते हो? वन बाई एट, जिनको फ्रैक्शंस पता है, into four. Is that clear? इतना समझ में आया? तो प्रिंसिपल हमारे पास कितना आ गया? ये इधर चला जाएगा 28,000, तो यहाँ पे 28 आ चुका है। अब अगर मैं प्रमिला की बात करूं, इसका इंटरेस्ट कितना आया था? 8130, और इसका Compound Interest है, इसने Compound Interest की बात की और आपको मैंने बताया था कि अगर Compound Interest आ जाए तो हम उसकी कैसे कैलकुलेशन करते हैं। One eleven, uh, eleven point one one percent को आप कैसे लिखते हो? वन बाय नाइन लिख देते हो। प्रिंसिपल हमें नहीं पता, one plus one by nine, मैं बिल्कुल बेसिक से बता रही हूँ, मैं इसका शॉर्टकट भी लिख सकती थी, लेकिन मैं आपको बेसिक से इसलिए बता रही हूँ कि जिसको नहीं पता है उसको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। बेसिक से भी मैं सीधा शॉर्टकट से भी इसको लिख सकती थी, बट मैं नहीं लिख रही हूँ यहाँ पे। तो ये कितना आ जाएगा? टेन बाय नाइन का क्यूब माइनस वन, यही मैंने आपको बताया था। टेन का क्यूब कितना होता है और नाइन का क्यूब कितना होता है, तो यहाँ पे हमारे पास कितना आ गया? Two seventy one. Eight one three zero equals to P into two seventy one, ये इधर गया था ना, two seventy one by seven twenty nine आ गया। उसके बाद हमें क्या करना है? कैंसिल करना है थ्री से। प्रिंसिपल हमारे पास कितना आ गया? Seven twenty nine into thirty, two one eight seven zero हमारा यहाँ पे प्रिंसिपल आ चुका है। समझ में आ गई? और हमें ये बताना था कि इन दोनों ने इन्वेस्टमेंट कितनी करी है, मतलब दोनों का प्रिंसिपल कितना है।
कितना आ गया? Forty nine thousand eight seventy rupees. और यही हमारा आंसर आ चुका है। I hope आपको यहाँ तक ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। हम लोग छोटे छोटे स्टेप्स लेकर चलेंगे कि जिनको नहीं भी पता, जिनको थोड़ी प्रॉब्लम आती है समझने में, उनको बिल्कुल बेसिक से समझ आ जाए। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में उसने क्या बोला है कि प्रॉफिट बताना है हमें, किस किस के, जो प्रॉफिट किस किस ने अर्न किया, प्रमिला ने टेक्सटाइल बिजनेस से और प्रणव ने रियल एस्टेट बिजनेस से। ठीक है, हमने जो पहले निकाला था इसका लाइन ग्राफ से और जो पाई चार्ट है उससे हमें यहाँ पे टाइम पीरियड पता चल गया था और हमें यहाँ पे इनका रेशियो पता चल गया था। अगर उसने बिजनेसेस के प्रॉफिट की बात करी है, आपको Partnership आती होगी, उन्होंने बोला था कि वो लोग Partnership में इन्वेस्ट करते हैं। जब भी हम Partnership में प्रॉफिट का रेशियो निकालते हैं तो आप क्या करते हो, आप यहाँ पे लिखते हो अमाउंट, जिस जिसकी भी अमाउंट है उनको यहाँ लिख देते हो, मान लो ए और बी की अमाउंट है, और यहाँ पे उनका आप टाइम पीरियड लिखते हो मल्टीप्लाई में, और इनको जब आप सिंप्लीफाई करते हो तो यहाँ पे आपके पास एक प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो आ जाता है। एम आई राइट? ए और बी का लिया, दस और बीस इन्वेस्ट किया, कितने महीनों के लिए, सात और आठ महीनों के लिए। तो आप जब भी इसको सिंप्लीफाई करते हो तो इसको सिंप्लीफाई करके यहाँ पे आप एक रेशियो लिख देते हो, ऐसे ही करते हो। लेकिन यहाँ पे तो हमें कोई रेशियो नहीं पता, मतलब हमें इनका रेशियो निकालना पड़ेगा। अब हम इनका रेशियो निकालेंगे कैसे, वो हम देखते हैं। सबसे पहले मैं बात करती हूँ किसकी, प्रकाश की, फिर मैं बात करूंगी प्रणव की, और यहाँ पे कौन कौन था, प्रवीण और प्रमिला। ठीक है, ये लोग थे। अब सबसे पहले अगर हम बात करें रियल एस्टेट बिजनेस की, रियल एस्टेट बिजनेस में और टेक्सटाइल बिजनेस में जो इन्वेस्टमेंट हुई थी उसका हम रेशो ऑलरेडी निकाल चुके हैं। यहाँ पे ये हमने इनका रेशो निकाल लिया था। ठीक है, अब हमें ये तो पता होना चाहिए ना कि एक्चुअली में उन्होंने इन्वेस्टमेंट किस अमाउंट में करी है। इन्वेस्टमेंट की अमाउंट भी हमें पता होनी चाहिए ना। तो अगर आप क्वेश्चन नंबर वन से देखो, क्वेश्चन नंबर वन से आपको ये पता चल पाएगा कि जो प्रवीण है उसने कितनी इन्वेस्टमेंट करी थी। प्रवीण का यहाँ पे हमने रेट ऑफ इंटरेस्ट निकाला था नाइन फाइव टू जीरो और प्रिंसिपल कितना था थर्टी फोर थाउजेंड। मतलब प्रवीण की जो अमाउंट थी जो उसने अपने नए बिजनेस में इन्वेस्ट करी थी वो यहाँ से कितनी निकल गई थी, four four three five two zero. ये हम यहाँ पे लिख लेते हैं प्रवीण की।
Four three five two zero. क्योंकि उसने बोला था कि हम लोग फिगर्स को यूज कर सकते हैं तो हम यहीं से फिगर्स को यूज कर रहे हैं, ठीक है। और हमें यहाँ पे किसका पता चला था? प्रकाश का। प्रकाश ने तीस हजार इन्वेस्टमेंट करी थी और उसका इंटरेस्ट कितना था? Sixty three hundred. तो मतलब उसकी टोटल जो अमाउंट निकल के आएगी वो इतनी होएगी three six three double zero. तो यहाँ पे भी हम इसको लिख लेते हैं प्रकाश की। आगे समझ में। अब हम देखते हैं प्रणव की और प्रमिला की। यहाँ पे देखो प्रणव का हमने जो इंटरेस्ट निकाला वो निकाला था फोर्टीन थाउजेंड और उसने इन्वेस्टमेंट करी थी ट्वेंटी एट थाउजेंड की, मतलब उसकी अमाउंट कितनी निकल के आई forty two thousand. Same as Pramila, Pramila ने इन्वेस्ट किया था टू वन एट सेवन zero और उसका इंटरेस्ट था एट वन थ्री जीरो। तो मतलब प्रमिला ने जो है टोटल इन्वेस्टमेंट कितनी करी थी यहाँ पे, टोटल अमाउंट कितनी निकल के आई थी उसकी यहाँ पे थर्टी थाउजेंड। थर्टी थाउजेंड प्रमिला की निकल गई थी और प्रणव की निकल गई थी फोर्टी टू थाउजेंड। रेशो हम यहाँ पे ऑलरेडी निकाल चुके थे, हमारे पास इन लोगों के रेशो कितने कितने आए थे हम लोग एक बार टेबल से देख लेते हैं। One ratio two, four ratio three, one ratio one और एट रेशो सेवन। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं one ratio two, four ratio three, one ratio one और एट रेशो सेवन, ठीक है। अब आपको अगर इस अमाउंट को रियल एस्टेट में और टेक्सटाइल में बांटना है तो आप कैसे बांटोगे? ऐसे ही बांटोगे, इसको एक हिस्सा दे दोगे और उसको दो हिस्सा दे दोगे, ऐसे ही बांटते हैं ना हम अमाउंट्स को। अब अमाउंट्स क्यों बांट रहे हैं मैं उसका फिर से लॉजिक बता देती हूँ। उसने बोला था कि जो भी हमें बैंक से अमाउंट मिलेगी, that means principal और इंटरेस्ट का जो मिक्सचर मिलेगा, जो एडिशन मिलेगा, उसको हम रियल एस्टेट में और टेक्सटाइल में लगा रहे हैं। तो हमें यहाँ पे अमाउंट्स ऑलरेडी पिछले क्वेश्चंस में मिल चुकी थी, तो अब हम इनको जो इनकी इन्वेस्टमेंट है रियल एस्टेट की और टेक्सटाइल की वो निकाल रहे हैं इस अमाउंट से। अगर मैं इसकी बात करूं तो ये कितना आ जाएगा, one two one double zero और ये two four two double zero. इसको जस्ट आपको डिवाइड करना है, तो ये सेवन है मतलब सात, सिक्स थाउजेंड इंटू फोर कितना हो गया ट्वेंटी फोर थाउजेंड और six thousand into three eighteen thousand. यहाँ पे इक्वल में करना है तो ये कितना आ जाएगा टू वन सेवन सिक्स जीरो और यहाँ पे आपको फिफ्टीन से करना है तो मतलब सिक्सटीन थाउजेंड और फोर्टीन थाउजेंड। समझ में आ गई आपको इतनी बात? हमें इनका निकालना है profit sharing ratio. Profit sharing ratio आप कैसे निकालते हो? जो इन्वेस्टमेंट होती है और जो टाइम होता है उनका प्रोडक्ट करके आप रेशो निकालते हो। अगर मैं रियल एस्टेट की बात करूं तो प्रकाश प्रणव, प्रवीण और प्रमिला। इन्होंने इन्वेस्टमेंट कितनी कितनी करी रियल एस्टेट में, अभी हमने निकाली, इतनी इतनी इन्वेस्टमेंट्स कर दी इन्होंने। समझ में आ गई आपको इतनी बात यहाँ से? और हमें ये भी पता है कि उन्होंने कितने कितने टाइम पीरियड के लिए इन्वेस्ट किया। टाइम पीरियड एक बार हम यहाँ से फिर से देख लेते हैं। उसने हमें आ, हमने जो स्टार्टिंग में निकाला था वो कितना था, एट, सिक्स, टेन और ट्वेल्व। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं एट, सिक्स, टेन एंड ट्वेल्व। ये हमारे पास इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो आ चुका है, ये मल्टीप्लिकेशन में आएगा। तो ये यहाँ से कैंसिल आउट हो गई, ये यहाँ से हो गई। हमारे पास और कहाँ से कैंसिल आउट हो सकती हैं फिगर्स, एट थर्टी, यहाँ पे हो जाएगा ये टू सेवेंटी टू, यहाँ पे ट्वेंटी। That means इनका जो रियल एस्टेट का प्रॉफिट शेयरिंग रेशो निकलता है वो कितना निकलता है, one twenty one ratio one eighty ratio two seventy two ratio two forty. ये हमारे पास इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो आ चुका है। अब मैं बात करती हूँ टेक्सटाइल की, कि इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो टेक्सटाइल में कितना आया। तो सेम हम यहाँ पे लेंगे इनकी इन्वेस्टमेंट कितनी कितनी आ जाएगी, eighteen thousand, two one seven six zero और यहाँ पे फोर्टीन थाउजेंड। और इन्होंने कितने कितने मंथ्स के लिए इन्वेस्ट किया उसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे। कितने के लिए किया था, एट, सिक्स, टेन और ट्वेल्व। इसको अगर हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई करें तो कितना आ सकता है, और इसको हम आ, काट सकते हैं एट से, ये आ जाएगा three and four, four four ज़ार सिक्सटीन, फोर फाइव ज़ार ट्वेंटी, ये टू सेवेंटी टू और ये आ जाएगा फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व एंड टू सेवेंटी ज़ार वन फोर्टी। तो यहाँ पे हमारे पास आएगा two forty two ratio one thirty five ratio two seventy two ratio two one zero. तो हमने रियल एस्टेट का और टेक्सटाइल का जो रेशो है, इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो वो हम लोग निकाल चुके हैं। अब इसने क्वेश्चन की स्टार्टिंग में एक चीज बोली थी, अगर आपको याद होगी तो इसने हमें क्वेश्चन में बोला था कि जो उनको प्रॉफिट हो रहा है रियल एस्टेट से और किससे, टेक्सटाइल से, रियल एस्टेट से और टेक्सटाइल से जो इनको प्रॉफिट हो रहा है वो कितना था, ये था फाइव सिक्स नाइन वन और ये था नाइन नाइन फोर फोर।
अगर आपको याद होगा तो। Five six nine nine one था और था नाइन नाइन फोर फोर, ठीक है। अब एक चीज देखो, अगर हमें पता चल गया कि इनका रेशो इतना है और अगर इन सभी को हमें कुछ कुछ प्रॉफिट देना है तो हम कैसे देंगे? Total profit divided by total ratio. कितना आता है इनका टोटल? हमारे पास जो रियल एस्टेट है उसका हमारे पास टोटल कितना आ जाता है, three one eight one three. और अगर मैं टेक्सटाइल की बात करूं, टेक्सटाइल का अगर हमें टोटल देखना है तो कितना आ जाता है? तो टेक्सटाइल का आ जाता है 859, ठीक है। अब हमें ये पता चल जाएगा कि इनको कितना हिस्सा देना है प्रॉफिट का, है ना। टोटल से डिवाइड कर दिया हमने, टोटल जो हमें प्रॉफिट हुआ था उसको टोटल रेशो से डिवाइड कर दिया। अब हम इनका इंडिविजुअल रेशो निकाल सकते हैं। कैसे? इसको अगर हम देखेंगे तो ये सेवन टाइम्स जाएगा, इसको अगर हम देखेंगे तो ये तो ये लगभग लगभग 11.5 समथिंग टाइम्स जाएगा। हम लोग अप्रोक्सीमेशन का यूज करके इसको 11 लेंगे, मतलब इसको 11 टाइम्स मानेंगे और इसको हमने 7 टाइम्स लिया क्योंकि हमें फिगर्स तो एक्चुअल मिल पाएंगी और अगर क्वेश्चन में कुछ रेशो भी पूछा गया है तो भी हमें एक्चुअल रेशो मिल पाएगा, ठीक है। तो अब अगर हम देखें कि इनको एक्चुअली में प्रॉफिट कितना मिला है तो हम इसको 7 से मल्टीप्लाई कर सकते हैं और इसको 11 से कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो मल्टीप्लाइंग फैक्टर हमारे पास निकल के आया है वो 7 है रियल स्टेट का और वो 11 है। अब आप बोलोगे मैम आपने कैसे कर दिया, आपको यहाँ तक तो समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर हमें प्रकाश का निकालना था तो हम इसको कैसे करते हैं, 121 से मल्टीप्लाई करते हैं ना, तो मैंने सीधा 7 को 121 से मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख दिया। अगर प्रणव का निकालते तो 180 से करते, प्रवीण का निकालते तो 272 से करते, तो सीधा मैंने इसको ऐसे लिख दिया। अब हम देखते हैं कि एक्चुअली में इसने क्वेश्चन में बोला क्या है, हमसे पूछा क्या गया है। तो इसने हमसे क्या पूछा था कि हमें प्रॉफिट अर्न्ड निकालना है किसका, प्रमिला का टेक्सटाइल बिजनेस में और प्रणव का रियल रियल एस्टेट बिजनेस में। प्रमिला और प्रणव, यहाँ पे प्रमिला का हमने टेक्सटाइल बिजनेस में कितना निकाला है, two one zero into eleven profit, और प्रणव का हमने रियल एस्टेट में कितना निकाला है यहाँ पे, वन एटी इंटू सेवन। इसको कैंसिल आउट करेंगे तो ये सेवन, ये सिक्स और ये कैंसिल। That means हमारे पास प्रॉफिट का रेशो कितना आ गया, इलेवन रेशो सिक्स। हमें सिर्फ वहीं ज्यादा कैलकुलेशन करनी पड़ी, ये क्वेश्चन इतना टफ नहीं था। I hope आपको ये वाली भी जो मैंने सारी कैलकुलेशन करी है ये आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
उसने बोला है कि जो प्रकाश है और प्रमिला है, वो अपने प्रॉफिट्स को, जो भी उन्होंने रियल एस्टेट से या फिर टेक्सटाइल बिजनेस से कमाया है इकट्ठे, वो लोग बैंक में रखते हैं तीन साल के लिए और तीन साल के बाद वो डिवाइड कर लेते हैं Simple Interest को अपने बीच में three ratio two three ratio two में। मतलब इन्होंने जो भी इन्वेस्टमेंट करी है वो Simple Interest पे करी है और जितनी भी इनको अमाउंट मिलेगी टोटल जितना भी इनको Simple Interest मिलेगा Simple Interest को ये थ्री रेशो टू में अपने बीच में डिवाइड कर लेंगे। प्रकाश को अगर दो हजार पच्चीस रुपए मिले हैं तो हमें बताना है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है बैंक का। ये दो हजार पच्चीस रुपए कौन से हैं? Simple Interest के, ठीक है। अब सबसे पहले अगर मैं बात करूं प्रकाश की, और इसने किसकी बात की है? प्रमिला की, यही बात करी है। उसने बोला था profits earned from the both the businesses. Profit earned अभी मैंने आपको पिछली स्लाइड में निकाल के बताया, रियल एस्टेट का और टेक्सटाइल का बताया था निकाल के, हम वापस देख लेते हैं। रियल एस्टेट का प्रकाश का कितना प्रॉफिट निकला था? 121 इंटू सेवन, और टेक्सटाइल में कितना निकला था? 242 into eleven. 121 into seven, two forty two into eleven, ठीक है। और प्रमिला का कितना निकला था दोनों बिजनेस में? 240 इंटू सेवन और 210 into eleven, two forty into seven, two one zero into eleven. ये इनका टोटल प्रॉफिट निकल के आया है दोनों बिजनेसेस से। अगर मैं इसकी बात करूं रियल एस्टेट की तो ये seven, four and eight, eight forty seven, और अगर इसकी बात करूं तो सिक्स टू। समझ में आ रही है इतनी बात? अब इसका देख लेते हैं टोटल कितना होगा, एट टू सिक्सटीन, और यहाँ पे हमारे पास कितना आ जाएगा, इलेवन से करना है तो one three two, zero nine nine three, और यहाँ पे कितना आ गया नाइन जीरो फाइव थ्री। तो थ्री फाइव जीरो नाइन हमारे पास प्रकाश का आ चुका है प्रॉफिट, और प्रमिला का कितना आया था थ्री नाइन नाइन जीरो दोनों बिजनेसेस से। अब इन अमाउंट्स को उन्होंने बैंक में रखा है तीन साल के लिए, टोटल अमाउंट को। टोटल अमाउंट अगर इसकी मैं करके देखूं तो हमारे पास कितनी आती है, सेवन फोर नाइन नाइन। क्योंकि हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करके लेके चलेंगे तो इसको मैं सेवेंटी फाइव हंड्रेड भी लिख सकती हूँ। हमारे पास लगभग लगभग आंसर तो आ जाएगा ना अगर हम इसको सेवेंटी फाइव हंड्रेड भी लिख देंगे तो। इतनी बात समझ में आ गई। अब इसने सेवेंटी फाइव हंड्रेड को इन्वेस्ट किया बैंक के अंदर तीन साल के लिए, ठीक है, तीन साल के लिए इन्वेस्ट किया और इनका रेशो ऑफ इंटरेस्ट जो है वो थ्री रेशो टू है। हमें पता है कि जो प्रकाश है उसको टू जीरो टू फाइव मिला, प्रकाश और प्रमिला को प्रमिला को थ्री रेशो टू में मिलना था। प्रकाश को अगर two zero two five interest मिल गया, मतलब प्रमिला को कितना मिलना चाहिए? Two zero two five divided by three into two, इतना मिलना चाहिए। तो प्रमिला को एक्चुअली में इंटरेस्ट कितना मिला होगा? Six seventy five into two, मतलब प्रमिला को हमारा इंटरेस्ट मिला होगा वन थ्री फाइव जीरो। अगर वन थ्री फाइव जीरो प्रमिला को मिला होगा, मतलब इनका टोटल इंटरेस्ट कितना आ जाएगा? Three three seven five. Rate of interest हमें नहीं पता, हमें पता है Simple Interest है थ्री थ्री सेवन फाइव। मैंने Simple Interest का फॉर्मूला यहाँ पे अप्लाई किया है क्योंकि उसने बोला था कि इन्होंने Simple Interest पे ही जो है अपनी अमाउंट इन्वेस्ट करी थी। ठीक है, अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करने की कोशिश करूं तो ये, ये हो जाएगा वन वन टू फाइव और रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारे पास यहाँ पे कितना आ जाता है? One one two five divided by seventy five. ठीक है, ट्वेंटी फाइव से करें तो फोर्टी फाइव और थ्री फिफ्टीन, फिफ्टीन परसेंट हमारा यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो निकल चुका है। I hope आपको ये क्वेश्चन भी समझ में इजीली आ गया होगा। हमने कुछ नहीं किया, हमने सिर्फ लाइन बाय लाइन क्वेश्चन को पढ़ा और जो पिछली हमें अमाउंट्स हमने निकाली थी वो हमने यूज की और हमने आंसर निकाला। अब हम चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पे। इसने बोला है कि प्रमिला कितनी अमाउंट अर्न करेगी या लूज करेगी अगर वो अपने डिपॉजिट को बैंक के अंदर एक और साल के लिए रखती है instead of investing in the business. As per the question, अगर आपको पता है कि तो प्रमिला ने तीन साल के लिए इन्वेस्टमेंट करी, तीन साल की इन्वेस्टमेंट के बाद उसको अपना जो टोटल अमाउंट है that means principal plus interest, वो उसको बिजनेस में इन्वेस्ट कर देना था, रियल एस्टेट में और टेक्सटाइल में। समझ में आ गई इतनी बात? लेकिन उसने बोला कि तीन साल के बाद जो उसने इन्वेस्टमेंट करी वो बिजनेस में नहीं करी, बिजनेस की बजाय उसने बैंक में ही अपना अमाउंट, बैंक में ही अपनी जो है मनी रखी और उस पे चौथे साल का भी उसने इंटरेस्ट लिया या फिर चार साल के लिए उसने उसको बैंक में ही रखा। हमें बताना है कि उसको कितना प्रॉफिट या लॉस हुआ है। अब जब भी कंपैरिजन की बात आती है तो हम क्या करते हैं, दो फिगर्स को कंपेयर करते हैं और फिर देखते हैं किसका ज्यादा था और किसका कम था। इसने बोला या तो वो बिजनेस में करती या वो बैंक में ही रखती। तो हमें ये देखना है कि जो बिजनेस से प्रॉफिट हुआ वो कितना आता है और चार चौथे साल का जो बैंक का इंटरेस्ट है वो कितना आता है। हमें जब फोर्थ ईयर की दोनों की वैल्यूज पता चल जाएंगी तो हम कंपेयर कर पाएंगे कि उसको प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है। अगर आप ध्यान दो कि हमने अभी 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 प्रॉफिट्स निकाले थे, फोर्थ क्वेश्चन में प्रमिला का प्रॉफिट निकाला हमने कितना, three nine nine zero. Three nine nine zero Pramila को प्रॉफिट होता है बिजनेस से।
और क्योंकि जो सारे के सारे लोग हैं, कुछ आठ महीने के लिए, कुछ दस महीने के लिए, कुछ बारह महीने के लिए, कुछ छह महीने के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमें पता है कि ओवरऑल ये एक साल का इन्होंने सिनेरियो दिया है कि अगर बिजनेस में एक साल में इन्होंने इन्वेस्ट किया होता कुछ कुछ टाइम पीरियड के लिए तो वो इतना इतना प्रॉफिट कमाते। ओवरऑल व्यू पता है, मतलब बिजनेस का उसका प्रॉफिट आ गया इतना। अब हम देखते हैं कि उसको बैंक से कितना इंटरेस्ट मिला। प्रमिला की जो प्रिंसिपल है हमें पता है टू वन एट जीरो थी, टू वन एट सेवन जीरो, ठीक है। और प्रमिला का जो इंटरेस्ट है, प्रमिला का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो भी हम निकाल चुके हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ कौन से क्वेश्चन में। यहाँ पे आप देख सकते हो प्रमिला का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट था हमने यहाँ निकाल लिया था eight one three zero second question में, ठीक है। ये उसका तीन साल का रेट ऑफ इंटरेस्ट था टोटल जो हमने निकाला था एट वन थ्री जीरो। अब अगर मैं प्रिंसिपल के अंदर थर्ड ईयर का इंटरेस्ट ऐड कर दूंगी तो हमारे पास अमाउंट आ जाएगी ना, अमाउंट हमारे पास आ जाएगी ना कि उसने तीन साल के बाद कितनी अमाउंट उसको मिली बैंक से। उसको कितनी अमाउंट मिली बैंक से, तीस हजार आफ्टर थ्री इयर्स। अब उसने बोला कि तीस हजार उसको अमाउंट मिल तो गई, लेकिन उसने बैंक में एक और साल के लिए अपनी इन्वेस्टमेंट को रखा, मतलब तीस हजार को उसने एक और साल के लिए रखा तो उसका इंटरेस्ट था eleven point one one percent, that means one by nine. अगर one by nine interest rate हमारा है तो उसका जो इंटरेस्ट है चौथे साल का वो कितना आ जाएगा। हम इस प्रिंसिपल को अगर वन बाय नाइन से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास फोर्थ ईयर का इंटरेस्ट रेट आ जाएगा ना, क्योंकि यहाँ पे एक साल का ही निकालना तो हमने सीधा ही रेट को मल्टीप्लाई कर दिया ना, तो हमारे पास यहाँ पे साल की जरूरत थी क्योंकि एक ही साल था। तो अगर अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, three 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 point three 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 ये आ जाएगा। डेसिमल्स को अगर हम इग्नोर करते हैं तो मतलब उसको three thousand three hundred and thirty three का इंटरेस्ट अर्न हुआ चौथे साल में। अगर वो बिजनेस में इन्वेस्ट करती तो उसको थ्री नाइन नाइन जीरो मिलता, अगर वो बैंक में रखती तो उसको इंटरेस्ट मिलता थ्री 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 थ्री। तो आप देख सकते हो कि उसको क्या लगा है, लॉस लगा है, क्योंकि पहले वो बिजनेस में रखती तो उसको ज्यादा अमाउंट मिलती, अब वो बैंक में रख रही है तो उसको कम अमाउंट मिल रही है, लेकिन लॉस लगा कितने का, तो लॉस कितने का लगा, three nine nine zero minus three thousand three hundred and thirty three. यहाँ पे इसको लॉस लग चुका है और यहाँ पे हमारा क्वेश्चन ये पूरा हो चुका है। I hope आपको ये वाला क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। हमने सिर्फ लाइन बाय लाइन सारी चीज़ों को पढ़ा, हमने ज़्यादा कुछ मेस्ड अप नहीं किया। फिर भी अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई कर दूंगी। अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से रखो। Good luck and stay happy.